हे दोस्तों, कोई दोस्त या फिर कोई लड़की गर्ल्फरेंड आपको धोका देती है, तब आपको क्या करना चाहिए, मतलब जब वो आपको चीट कर रही होती है, तब आप कैसे पता करेंगे कि वो आपको चीट कर रही होती है, एक तरफ वो आपसे हलकी पुलकी बात भी कर कर पाओगे कि वह आपको चीट कर रही है या नहीं कर रही है देखार सबसे पहला मिलने से बचना जब भी आप उससे बोलोगे मिलने के लिए वो कोई नहीं बहाना बना देगी क्योंकि उसे कहीं और भी टाइम देना होता है चाहिए फैमिली में समझो चाहिए किसी और ललके कि यह साथ समझो पर आपको चीट कर रही होती है कि उसे किसी और से बात करने होती है या फिर मिलना होता है तो इसलिए वह आपसे मिलने से बचेगी दूसरा है कम बात करना दो कैर पहले तो उन-दिन मेर không बात करेगी 12 1330 क्षाट हैं लेकिन अब सिर्फ हां उतना तक करेगी जितना दो-तीन मिनट्ट आप जब्रजास्थी करवा पारे हुए ठीक है मेरा मतलब है बो अपने मन से गभी आप से बात करेंगी जतना आप सोचोगे ना उतना ही बात करेंगे एक दो मिनट, तीन मिनट पूरे दिन में आप बार बार कॉल करोगे थो थोड़ा बहुत बात कर लेगी तीसरा ही कि आपकी बातों को अग्नौर करना मैंने बुला ना जब आप उसे कॉल करोगे तो आपको लगेगा कि यह आप उसकी बात से बोर हो रही है आपको एग्नूर करेगी ऐसा जटाएगी जैसे आपकी बातों में कोई इंटरेस्ट नहीं आप पहले की तरह नहीं रहे और वो फिर आपको छोड़ने के बहाने ढूंडेगी ठीक है चौथा देर से रिपलाई देना देखिए जब भी आप उससे चाहिए कॉल करोगे या फिर हम टेक्स मेसेज करोगे वाटसब करोगे वह हमें साथ देर से रिपलाई देगी वह और कहीं बिजी होगी यह दिखाएगी आपको जिससे आपको बहुत जदा गुस्सा आएगा और आप चीज़ों को सोचने लगोगे और यह बात आपकी ब्रेक अप तक पहुंच जाएगी कि देर से जब भी रिपलाई देगी आपके माइन में बहुत ज़्यदा बुरे ख्याल आगे और यह बात सही है जब लड़की ऑनलाइन है और वह आपको देर से रिपलाई दे रही है कम आज मैं आपकी भावनाओं का मजाग बनाना और केवल अपने काम के समय याद रखना यार ऐसा क्यों होता है जब आप अपने दिल की बात उसे बता रहे होते तो वो उसे गिनूर करती थी या फिर उस आपकी भावनाओं का मजाग बनाती है बोलती है ऐसा कुछ नहीं हो थ पहले से ही तुम्हारे पर पैसे नहीं थी या फिर तुम्हारे सारे दोस्त बेकार हैं या फिर तुम बेकार हो तुम्हारे दोस्त सही है वह तब कुछ ना कुछ ऐसा है बोल दीगी जो आपके दिल पर बात लगेगी इससे आपको बहुत वड़ा फील होगा ठीक है और जब अगर करती है तो भाई 100% दूर रहना वो आपको चीट कर रही है अगर काम की समय आपको याद करती है छेटा है आपको फोन नहीं उठाना और जगड़े करने का बहाना ढूंड़ना देखिया जब भी आपसे फोन लगाऊगे वो फोन तो उठाएगी नहीं लेकिन जगड़े करने का बहाना भी ढूंड़ेगी क्योंकि अगर उसने फोन उठाया तो समझ लो आप उससे बात करोगे और बात करोगे तो वो जगड़ा करेगी क्योंकि आपसे ब्रेक अप चाहिए ना वो चीट कर रही है वो किसी और की लाइफ में जाने वाली है तो याद रखना अगर ऐसा होता है तो आप उस लड़की को छोड़ी दो यार ऐसे बार बार घुटने से अच्छा है कि आप खुदी छोड़ दो या फिर एक बार बैट के बात कर लो कि कोई और प्रब्लम तो नहीं है लेकिन देखो अगर फैमली प्रब्लम में कुछ और प्रब्लम होते हैं तो एक दुबा जरूर सही निकलेंगी लेकिन अगर छे की छे आपके साथ हो रही है तो 100% वो आपको चीट कर रही है इसमें कोई भी सकी बात नहीं वाकिए आप कंफर्म कर लो उससे बात कर लो और भाई ब्रेक अप कर लो क्योंकि लाइफ में कमी नहीं है लड़कियों की चा सबसे ज़्यादा लड़कियों को इंप्रैस कर फाओगे सच्चा प्यार भी आपको आसानी से मिल जाएगा तो अगर वीडियो अच्छी लगी हो ते कि लाइक कर देना चल पर पहली वार आयत अपनी जाप सब्सक्राइब करके जाना दनने वाद